अपनी जबर्दस्ट स्पीड और शांदार लुक्स की वज़े से दुनिया बर में फेमस केटियम की बाइक्स भारत में लॉंच होने के बाद से ही लोगों के दिलों की धड़कन बन चुकी है यह एक ऐसी बाइक है जो की हर युवा की पसंद है और ऐसा नहीं है कि यह सिर्फ अमीर लोगों की पहुँच में है इसकी कीमत इतनी लाजमी तो है किसे हर बाइक लवर अगर चाहे तो खरीद सकता है वैसे तो KTM ने भारत की बाजार में कुछी सालों पहले दस्तक दी है लेकिन थोड़े समय में ही यह मोटरसाइकल की दुनिया में शिखर पर पहुँच चुकी है और शायद ही कोई ऐसी बाइक होगी जिसे की इतने कम समय में इतना प्यार मिला हो और दोस्तो KTM बेसिकली आस्ट्रिया की मोटरसाइकल और स्पोर्स कार बनाने वाली कमपनी है जो की KTM इंडस्ट्री जी और बजाज आटो के द्वारा अपरेट की जाती है दरसल दोस्तो KTM AG की अस्थापना 1992 में हुई थी लेकिन इस कमपनी की असल शुरुवात तो आज से कई सालों पहले 1934 में ही हो गई थी आज के समय में KTM AG जो है वो KTM ग्रूप की पैरेंट कमपनी है तो चलिए दोस्तो KTM के पूरे सफर को अच्छे से समझने के लिए हम इस कहानी को शुरु से जानते है तो दोस्तो इस कहानी की शुरुवात होती है साल 1934 से जब आउस्त्रिया के एक इंजीनियर जोहान ट्रंकन पोल्ज ने एक कार रिपेरिंग के दुकान की शुरुवात की लेकिन आगे चल कर वर्ल्ड वार स्टार्ट हो गया और उस दोरान जोहान सेना में शामिल हो गया और फिर कुछ सालों तक घर के खर्चों को चलाने के लिए उनकी वाइफ ने ही पूरे बिजनस को समाला लेकिन जब वर्ल्ड वार खत्म हुआ तो रिपेरिंग के काम में बहुत बंदिया गई और इसी दोरान ट्रंकन पोल्ज ने अपनी खुद की मोटरसाइकल्स बनाने का फैसला किया और फिर उनकी पहली मोटरसाइकल R100 का प्रोटोटाइफ 1951 में मनाया गया इस मोटरसाइकल में Rotex कंपणी का एंजन लगा था और इसके अलावा मोटरसाइकल के ज्यादातर पार्ट्स को दुकान पर ही बनाया गया था दो साल तक जब मोटरसाइकल की जाच पूरी तरीके से कर ली गई तो फिर 1903 में मोटरसाइकल का प्रोडक्शन करना भी शुरू कर दिया गया उस वक्त कंपणी में सिर्फ 20 इंप्लोईस काम किया करते थे लेकिन एक दिल्चस्प बात यह थी कि सिर्फ 20 लोगों के साथ भी कंपणी हर दिन करी तीन नई बाइक्स बना लिया करती थी हाला कि दोस्तों अभी तक यह कंपणी रेजिस्टर्ड नहीं की गई थी लेकिन 1903 में अर्नस्ट क्रॉन्रिफ नाम के एक बिजनस्मैन ने कंपणी में इंवेस्टमेंट किया उसके बाद कंपणी को क्रॉन्रिफ रंकेन पोल्ज मैटी गोफेन नाम के साथ रेजिस्टर्ड किया गया 1954 में कंपणी ने R125 टूरिस्ट नाम की एक बाइक लाँच की और इसके बाद ही ग्रैंड टूरिस्ट और स्कूटर मीराबेल को 1955 में लाँच किया गया हालकि इसी भीच कंपणी के लिए गोरों का पल तब आया जब 1954 में के टियम के बाइक ने आस्ट्रियन 125 सीसी नेशनल चेंपियोंशिप का खिताब अपनी नाम कर लिया और यह रेज जीत कर कंपणी ने रेसिंग जगत में भी अपना लुहा मनवाया 1957 में के टियम की पहली स्पोर्ट्स बाइक आई जिसका नाम ट्रॉफी 125 सीसी था साथ ही इसी साल के टियम का पहला मोबैड में की भी लॉंच किया गया आगे चलकर 60 के तशक के दोरान कंपणी ने साइकल्स बनाना भी शुरू कर दिया लेकिन इसी बीच कंपणी का बुरा दोर तब शुरू हो गया जब कंपणी के हिस्सेदार अर्नस्ट क्रॉन रिफ की मृत्यू 1960 में हो गई और फिर दो साल के बाद ही 1962 में हार्ड अटैक की वज़े से कंपणी के फाउंडर जोहान ट्रंकन पोल्ज ने भी इस दुनिया को अलविदा कह दिया और दोस्तों यह दोर कंपणी के लिए बहुत ही बुरा साबित हो रहा था अपने पिता के मृत्यू के बाद एरिश टंकन पोल्ज ने कंपणी को मैनेज करने के जिम्मदारी अपने सर पर उठाई और उन्होंने कंपणी को एक नए सोच के बलबूते आगे बढ़ाया एरिश टंकन पोल्ज के समय कंपणी ने काफी विकाश किया और 1971 में इस कंपणी में काम करने वाले लोगों की संख्या 400 से भी ज्यादा हो चुकी थी अपनी अस्थापना के 40 साल के बाद KTM 42 अलग-अलग तरह के मोटरसाइकल्स के मॉडल बना रही थी और फिर 70 और 80 के दर्शक में मोटरसाइकल्स बनाने के साथ साथ कंपणी ने मोटर्स और रेडियेटर्स बनाना भी शुरू कर दिया था KTM के दोरा बनाये गए रेडियेटर्स योरोपियन कार मैनुफेक्चरर्स को भेजे जाते थे जो की 80 के दर्शक में कंपणी के बिजनस का एक आहम इसा हुआ गरता था लेकिन इसी बीच कंपणी के दोरा बनाये गए स्कूटर और मोपैड की डिमांड में काफी कमी आ गई और इसे लिए 1988 में इनका प्रोडक्शन बंद करने का फैसला किया गया और फिर अगले ही साल कंपणी के माली एरिश ट्रंकन पोल्च की भी मृत्ती हो गई अब धीरे धीरे कंपणी की आर्थी किस्तिती खराब होती चली गए कंपणी कर्ज में पूरी तरह से डूप चुकी थी और फिर 1991 में कंपणी का मैनेजमेंट उन बैंक्स को दे दिया गया जिसकी किवे कर्जदार थे और फिर अगले साल 1992 में कंपणी को चार अलग-अलग हिस्तों में बाढ़ दिया गया जिसमें से KTM Sports Motorcycle GMBH जो की KTM का Motorcycle Division था उसने Motorcycle के काम को आगे बढ़ाया और कंपणी के सबसे मशूर बाइक Duke Motorcycle Series का प्रोडक्शन 1994 में शुरू किया 1997 में कंपणी ने LC4 Supermoto और Adventure Bikes की शुरुवात थी और फिर आगे चल कर 2007 में इंडियन Motorcycle Manufacturer बजाज आटो ने KTM के 14.5% शेर को खड़ी थिया और फिर 2013 आते आते बजाज आटो के पास कंपणी की 47.97% की हिस्सेतारी हो चुकी थी 2012 में KTM Sport Motorcycle GMBH का नाम बदल कर KTM AG कर दिया गया और 2015 आते आते कंपणी का टर्न ओबर एक बिलियन यूरो को चुग गया साथ ही इस कंपणी में काम करने वाले लोगों की संख्या 2515 पहुँच चुकी थी और दोस्तो केटियम की आज कल की फेमस बाई KTM 200 ड्यूक को महराश्ट्र के चाकड में बजाज आटो के प्लांट में मना जाता है तो दोस्तो यह थी केटियम कंपणी की कहानी जिसने के अपनी ड्यूरेशन में काफी सारे उतार चड़ाओ देखें लेकिन इसने आज भी मोटर साइकल जगत में अपने नाम को बरकरा रखता है